प्रश्कार मित्रो मैं राजीव कुमार कानपूर से मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं राजीव किचन गाटनिंग यूटूब चैनल अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए है तो मेरे चैनल को सेर करें सस्क्राइब करें और लाइक करें घंटी वाला बटन जरूर दबाए जिससे मैं जब भी कोई नया वीडियो अप्लोड करूँ उसका नोटीफिकेशन आपको सबसे पहले मिल चकए आज देखेंगे आप मेरी हार्वेस्टिंग और सुरुआत मैं करता हूं यहां से देखिए एक यह मेरी मूली है मैं सुरू यहां से करता ह थाँ देखता हूं कि कैसे से लाघता है कि हमें तो इससे पर एठा ही बनाना पड़े हां देखेंगे जराह मूली का सइज उसे मन्हरा इधर भी आपको दिखाता हूं यह देखे मेरी ब्रोकली और आज मैं इसको थोड़ा थोड़ा ब्रोकली को अटाऊंगा यहां से क्योंकि अगर मैं हटाऊंगा नहीं तो यह और ब्रोकली बहुत वह जाएगी इसलिए मैं इसको जल से उख़ाँ मैंने इसको जल से उख़ा और इसका जो है डंठल मैं की मिट्टी छुला देता हूं कि देखे मेरे कितनी बुर्बुरी मिट्टी है कि यह देखे इस तरह से निकली और मैं इसके पत्ते बाद में वहीं टोलूंगा एक मैंने इससे निकाली और एक मैं यह भी निकाल लूंगा क्योंकि यह भी बनके तयार है कि इसके अंदर जब पीला-पीला सब होने लगे तो आप भी अपनी ब्रोकली को इस तरह से निकाल ले यह देखी एक मैंने यह निकाली इस तरह से और यह अभी छोड़ दूंगा इधर भी यह हैट बन रहे हैं मैं इसको भी आज निकाल लेता ह आजानों और इतनी मैं करूंगा क्या एक साथ निकल लहीं मेरी देखे हैं तो मैं आज इनको अपने ब्रोकली दूंगा यह दिखिए साइज जरा देखिए ब्रोकली का साइज देखिए इनको वहां दखते भी जाई है और इसक के बाद में अधर एक यह भी फूल लाई है इसको भी निकालूंग। देखिए अब इधार यह जो मेरी पत्ट गोभी है उसको मैं हर्वेष्ट करता हूं。 इस तरह से इसको भी काट लेता हूं। इसको भी काट लिया देखा। यह देखिए इस तरह से देखिए कितनी संदर गोभी का फूल। और यह और्गनिक के पहचान है कि यह जो है अगर और निख होगा तो बिल्कुल वाइट नहीं होगा इसके अंदर पिला पन कुछ ना कुछ होगा यह देखिए इस तरह से मैंने अपनी गोवी निकाली अभी यह इधर छोटे हैं तो इधर छोड़ देता हूं मैं इधर आपको लिए चलता हूं कि पर यह किसी और दिन मैं निकालूंगा है हाई इधर चलता हूं कि इधर देखिए अभी मैं यह अपना प्याज भी हार्वेस्ट करूंगा और यह मुसम्मी एक पक गई है मैं उसको भी तोड़ता हूं कि यह देखे यह मुसम्मी पग गई है और इसको मैं आज हर्वेस्ट करता हूं यह देखे कितनी सुंदर मुसम्मी एक दम पीली-पीली और जो पेल की पकती है उसकी बात ही कुछ अलग होती है यह थोड़ा सा कच्चा है और देखे इसमान फूल भी आ रहा है बहुत सारे इस कि मैं अभी यह देखें यह प्याज और यह कराल इनको भी तोलूँगा जो इस तरह से मोगरी है मैं आपको दिखाऊंगा भी कि यह कितना सारा मेरा निकला है इस तरह से मैं करल को भी तोलूँगा यह और यह प्याज इस तरह से देखें मैं प्याज को भी अभी हार्विस्ट करूँगा यह मेरा यह वही प्याज है मेरा जो मैंने प्याज से लगाया था इसका साग बनेगा अजुनले कि मेरा यह अंज इस तरह से में धेने डिणे सारा प्याज काट लूँगत कि जड से едक फोलो जिससे ये फेर से ओला यह न निकलेगा यह तो मैं इस तरह से लेकिमाने प्याज भी इस तरह से काठाए मैं आज आपको दिखाऊंगा आफिगा 7 अब भी अपने घर पे यह खाने के लिए इस तरह से प्याज लगा सकते हैं यह देखिए आए इदार मैं करण भी अभी यह जो है ना यह इस तरह से इसको भी मोगरी कुछ लोग इसको बोलते इसको भी बहुत सारी लगी हुई है आज मैं इसको भी आर्वेस्ट करूंगा मैं करूँगा इधर दिखाता हूं आपको पर इसको भी बात हार्वेश्ट करूँगा थो अ इसका साइज देखें हर इसको भी मैं आज और मेरी मिट्टे कितनी भुर्बुरी है कि ऐसे हिलाते ही यह देखे ब्रोकली का साइज कितना है अथी ब्रोकली है और इसका वजन मेरी समझ में कि और दिख रहे हैं आपको मेरे हाथ में हेड नहीं आएगा देखिए यह पूरा हेड मेरे हाथ में नहीं आ रहा है इतना बड आपको इधार विल्ले चलता हूं कुछ टमाटर हार्वेस्ट करता हूं देखिए कितना सारा टमाटर जो लाल-लाल टमाटर है मैं उसी का हार्वेस्ट करूंगा यह देखिए यह लाल-लाल से टमाटर जो थोड़े हारे भी है उनको भी काट लूँगा जो पीला पर ले रहे हैं इनको भी काट लूँगा इसमें बढ़ सारी तो बातों आओं को भी किता है यह देखिए इधार से बाइन कुछ टोल लेकां आप देख रहे हैं कितना सारा टमाटर यह लेओं कितना सारा टमाटर यहां से भी मिल्ला है और मैं आपको उधार ले चलता हूं एक छपन कदूल और अर्गनिक टमाटर इधार नीबू देखिए खुब सारा नीबू लगा हुआ है कि अधिये मैं आपको इधर ले आता है इधर चपन कदू का अधि हर्वेस्ट करूंगा अधिये यह मेरा चपन कदू बहुत बढ़ा हो गया है अधिये यह कि यह एक शपन कदू इसमें पान शपन कदू लगा है यह देखिए यह इसको कल अपर सव साम्यार वेस्ट करूंगा विदिख लुक्तल की देखे, मैं आज अपना क्रेफ्रूट भी फार्विस्ट करूगा और इसको मैं आपको खा कर दिखाऊंगा इसा है और कितना पीला और इसके अंदर भी एक और लगाऊगा है छोटा सा पौदा है अब मैं इसको इस पौदे को कुछ दिन बाद जो 100 लीटर का ड्रम होता है 200 ल आप काटके 100 लीटर में इसको लगाऊंगा तो कि अब ये गबला इसके लिए छोटा पढ़ने लगा आये मैं इसको आपको खाकर देखा तो इसका स्वात करें सारा इसको मैं इतनी सब्दियां हर्वेस्ट करके लेकर आया है और आप देख रहे हैं जैसे बजार लगी जैस मैं अलोज करोस्तों को बशूंगा और मेरा रामादेवीर परिवार आपके ले जाँगा वाहां बढ़ अब अजो एक और चेहिए मैं यह घ्रेह अगर ने काटताहूं आपके सामने को अपार ऊद्हों कम पेसे संदि इखने से हतले हर निकलता है क्षा वो सateur हुगता है मैंने चुछ कर दो कर दो दो का फित कर आधाू है अै यॉां यौल कि आप से ने ऐसे ही काटना पड़ेगा जाकी से देखता हूं यह मीठा निकलेगा यह खट्टा निकलेगा इसके अंदर शिर्का ज्यादा है पल लगता छोटा ही निकलेगा तभी हलका होता है मैंने सोचा कि इतना बड़ा फल है जाली ही टूट जाएगी अगर नहीं इसके अंदर फल के अंदर छोटा ही फल है पग गया है पुरी तरे से देखते हैं जितना व्लास के अंदर यह निकलता है इसके मैं से हटा रहा हूं उसका चलका इस तरह से बने इसका देखिए अच्छा इसके अंदर विल्कुर संत्रे की तरह आख है जैसे संत्रे में पाख होती है उसकी तरह है इसके मैं इस दम से पुड़ा कुड़ा कर चाटा रहा हूं कि कहें इस दम से कट ना जाए इस दम से निगाला इस दो निगालता हूं इस तरह से इसका मैं इसको यहां रखता हूं और थोड़ा सा एक कली निकाल के खा के आपको बताता हूं कैसा है इसका मैं तौला सा के निगाल गता हूं है इसको ऊढ़र इसको देखिया इस तरह से निकाल देटा म aún कर दो निगा है बहुत बहुत मीठा है तोला सा generations कि कटश befण हे अलका सा है अगर बहुत मीठा है आप भी अपने गर पे अगर इस तरह और निक चीजे आ उगा के खाएंगे थो इसका जो स्वाद है वह राधी बजार में नहीं मिलेगा ज़ो और निक चीजा जो स्वाल है फिलोजरी चीजी अपनते हैं इतना महनत करनी कि क्या जूरुगत इतने में तो आप सब्जी मंडी चले जाईए वहां से ले आईए जाके, मगा नहीं, यह सब्जी मंडी में थोड़ी मिलेगा, यह और निक चीज़ नहीं मिलेंगे, इसका जो स्वाध है, जो जो गार्णिंग करता है, वही जानता है, अपने हाथ से उगाईवी चीजों का आ करन दी कुछ अलगा है, देखिए मैं इसको भी खा लेता हूँ, बहुत मिठा है, आपने देखा भी, मेरी हर्विस्टिंग रही, और यह जानकारी, अगर आपको अच्छी लगी हो, मेरी हर्विस्टिंग, अगर आपको अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को सेयर करें, सब्सक्राइब करें, और लाइक करें, घंटी वाला बटन करें, जो दवाएं, इससे मैं जबी को नया वीडियो अफ्रोप्रों, उसकी नूटिफिक्सर आपको सबसे मेरे चैनल कि करें से hurdles, नमस्कार नायवादा लगा us झाल